Today, we read diffusion. The spreading out and mixing of a substance with another substance due to the motion of its particles is called diffusion. एक मैटर के एक सबस्टान्स के पार्टिक्ल्स का दूसरे सबस्टान्स के पार्टिक्ल्स में इंटर मिक्स हो ना डिफ्यूजन कर लाता है डिफ्यूजन को हिंदी में बिशरन करते हैं इसको आगे पढ़ने के पहले हम लोग characteristics of particles of matter के बारे में देखते हैं characteristics of of particles of matter matter particles का चार में करेक्टर है first है जितने भी matter है उनके particles बहुत छोटे छोटे होते हैं means the particles of matter are very very small particles of matter are very very small second है the particles of matter have a spaces between them matter के particles first हुआ कि बहुत छोटे छोटे होते हैं और second point हुआ कि matter जो है suppose that is solid है यह liquid कुछ भी है तो इन particles के बीच में खाली space होता है vacant space होता है third point है the particles of matter are constantly moving यह जो particles है यह हमेशा motion में रहते हैं and fourth point is यह जो particle है एक दूसरे को attract करते हैं the particles of matter attract each other इन चारों पॉइंट को example के थ्रू समझते हैं suppose that हम लोगों में एक बीकर में potassium permagnate dissolve किया potassium permagnate purple color का होता है इसे red medicine के भी नाम से जानते हैं जो कि purple color का होता है अब इसमें से कुछ solution निकाल कर एक दूसरा बीकर में डालते हैं जिससे यह water भी purple होता है लेकिन इस water के composition में यह थोड़ा light होगा इसी तरह से इसमें से कुछ solution निकाल कर इस बीकर में डालें तो इसके compression में यह water हलका purple होगा तो इस से हम लोग इस activity से यह पता चलू रहा है कि potassium permagnate इसमें भी है इसमें भी है इसमें भी है तो यह पता चलू रहा है clearly कि जो matter है वो छोटे छोटे particles से मिलकर के बने होते हैं second point पर हम लोग आते हैं तो वो था कि matter के particle के बीच में खाली है space होता है जब भी हम लोग sugar को water में dissolve करते हैं तो sugar हम लोग को दिखाई नहीं देता है क्यों दिखाई नहीं देता है क्योंकि वो बाटर के बीच में जो vacant space है उसमें जाकर के वो fit होता है यह sugar particles यहाँ पर आकर के जो वाइकेंट space है butter molecules के बीच में वहाँ पर sugar particles आता है और यही कारण है कि इसका जो volume है sugar add करने के बाद भी अगर 100 ml बाटर लिए है suppose that और 50 g ग्राम sugar इसमें add किये हैं तो जो volume है बाटर का वो increase नहीं करेगा solution का जो volume है वो increase नहीं करेगा और sugar दिखाई क्यों नहीं दे रहा है तो डिजॉल हो गया है और वो इतना छोटा हो गया डिजॉल होने के बाद जो solution बना है उसके particles को हम लोग नेक्ट आइस से microscope से भी नहीं देख सकते हैं नेक्स्ट है particles of matter are constantly moving suppose that अगर एक टेस्ट ट्यूब में हम लोग बाटर लिए हैं और इसमें copper sulphate add किये हैं copper sulphate को हम लोग blue vitriol के नाम से जानते हैं blue vitriol इसे blue vitriol करते हैं और यह blue color का होता है अगर इसमें हम add करके छोड़ दें तो थोड़े समय के बाद बिना disturb किये हुए यह पूरा बाटर जो है वो blue हो जाएगा और अगर इससे disturb किये अश्टायर किये हिलाए डुलाए तो जल्दी हो जाएगा इससे यह clear होता है कि particle जो हमेशा motion में रहता है other example भी देख सकते हैं suppose that अगर बाती इंसे सश्टिक्स जलाएं घर में तो उसका महक दूर दूर तक या हमारे नाकों तक पहुँच जाता है तो यह भी particles के motion के कारण ही है और actual में यह diffusion के कारण हो रहा है ऐसा एक particles जो इंसेंस सश्टिक्स का जो particles है वो air particles के साथ इंटर मिक्स होकर के हमारे नाक तक पहुँच रहा है फिर next है जो particles of matter attract each other जितने भी solid है solid में जो particles होता है वो एक दूसरे को ज़्यादा attract करता है क्यों क्योंकि इसके बीच का जो खाली अस्थान है vacant space वो minimum होता है इसके से ज़्यादा liquid में होता है और liquid से ज़्यादा gas में vacant space होता है तो particles जतना close होगा उसके बीच force of attraction उतना ही अधिक होगा यह suppose that solid है यह liquid है और यह gas है तो यह solid के particles है यह liquid के है और यह gas के है तो यह particles एक दूसरे के काफी close है जिसके कारण से इसमें भांडरवाल force अधिक है और यह rigid form में होते हैं यानि solid को हम लोग rigid बोल सकते हैं इसमें देख रहे हैं liquid में कि बार्टर मॉलिकुल्स के बीच या liquid material के बीच जो molecules है उसके बीच vacant space ज्यादा है और इसलिए liquid जो है वो fluid है इसमें बहाने का गून होता है gas में देख रहे हैं कि दो particles के बीच और ज्यादा अधिक space है इसमें force of attraction कम है तो यह और अधिक fluid करेगा यानि solid को हम लोग rigid के category में रखेंगे और liquid और gas को fluid के category में रखेंगे और इस तरह से particles को भी देख लिए हम लोगों ने कि solid के particles closely packed होते हैं liquid में solid से थोड़ा ज्यादा दूर होते हैं और gas में काफी दूर दूर होते हैं तो diffusion जो है चुकि पार्टकिल्स में movement सबसे कम solid में होता है इसके particles अपने mean position पर vibrate करते हैं इसलिए इसमें diffusion सबसे कम होता है यानि rate of diffusion solid में सबसे कम होगा सबसे ज्यादा diffusion गैस में होगा उससे कम liquid में होगा और rate of diffusion जो है वो पार्टकिल्स का मैटर का temperature बढ़ाने के साथ heat अगर देंगे temperature change होगा इंक्रीज होगा तो पार्टकिल्स में motion इंक्रीज करेगा यानि कि जैसे जैसे temperature इंक्रीज करते जाएंगे पार्टकिल्स के मॉलिकुल्स का स्पीड भी जो है मोशन जो है वो बढ़ता जाएगा और टेंप्रेचर डिक्रीज करेंगे तो मोशन घरते जाएगा यानि rate of diffusion जो है वो टेंप्रेचर बढ़ाने के साथ साथ बढ़ता है इसलिए हम लोग के लेकर स्कूल गया है और अगर उसका धकन भी खोल देता है जो कि क्योंकि वो ठंडा हो चुका है तो उसका महग पूरे क्लास में नहीं जा पाता है क्योंकि टेंप्रेचर वहाँ पर कम है इसलिए उसका जो पार्टकिल्स का मोशन है वो घर जाता है यानि रेट ऑफ डिफ् जर्फ्जण को कर तेंप्रेचर और इनक्रीज्ठ औरेट ओफ डिफ्यूजन हो है हमारे घर में जो इलपी जीत गैस होता है अगर वो लीकेज करता है तो डिफ्यूजन के कारण ही उसकाद संel हम लोGAN के नाक तक पहूंच पाता है डिफ्यूजन के कारण ही गर्म खाने की महत हम लोगों के तक पहुंच पाती है कोई अगर परफ्यूम्स लगाए हैं तो उसका जो असमेल है डिफ्यूजन के कारण ही हम लोग ले पाते हैं इस तरह से डिफ्यूजन हम लोगों ने देखा और इसी पर एक बेस्ट है ब्रॉनियन मोसन ब्रॉनियन मोसन जो है सबसे पह के नुसार उन्हे ने ब्लड में देखा था पार्टिकल्ज का मोसन यह फार्टिकल्ज है तो तो जिसका मोसन कुछ इस तरह से है जिग-जएक टायप में राता है जिग-जएक मोसन तो इस तरह के जो मोशन होते हैं मैटेरियल में मैटर में सबसे पहले रॉबर्ट ब्रॉन ने इसे देखा था 1827 में उन्हीं के नाम पर इसे ब्रॉनियन मोशन नाम रखा गया और डिफ्यूजन और ब्रॉनियन मोशन दोनों से हमें नेचर आफ मैटर पता चलता है कि जो फर्स्ट है अगर एक्जाम में कोशन रहे कि ब्रॉनियन मोशन और डिफ्यूजन पर बेस्ट मैटर का टू कंक्लूजन लिखें तो उसके अधार पर हम लोग बता सकते हैं आइंड़ बेसी सब्रॉनियन मोशन और ऑन डिफ्यूजन मैटर इज मेड़ आप आफ टीनी पार्टकिल्स मैटर जो है वह छोटे छोटे पार्टकिल्स से मिल करके बने होते हैं और सेकंड पॉइंट बता सकते हैं कि माट्ट अफ मैटर और कॉंस्टेंट ली मोविंग है वो हमेशा कि मोसन में रहते हैं यह दो पॉइंट जो हम लोगों को पता चलता है डिफ्यूजन से और ब्राउनियन मोसन से पता चलता है कि अब जो